Hello, class 4 student. How are you? Mm, fine. Enjoy. Very good. Let's open your social study book and pick out your chapter number 12, Our Culture and Heritage. हमारी संस्कृति, हमारी विरासत। ये हमारा चैप्टर है। संस्कृति क्या होती है और heritage क्या होते हैं ये आप लोग समझेंगे, ठीक है। संस्कृति वो होती है जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती है और heritage मीन्स विरासत वो होती है जो हमको हमारे पूर्वजों से मिलती है। ओके, तो हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? Heritage, languages, clothes, dance and music, painting and architecture and festival. Okay, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी जो कंट्री है कैसी है? हम्म, India is land of diversities. हमारी जो इंडिया में बहुत सारी डाइवर्टीज़, डाइवर्सिटीज़ है, मतलब कि बहुत सारी भिन्नताएँ हैं। हमारा जो देश है वो हर जगह एक जैसा नहीं है। People of different religions live here, क्योंकि तो अलग-अलग धर्मों के लोग हमारे यहाँ रहते हैं। दे स्पीक डिफरेंट लैंग्वेजेस, वो अलग-अलग भाषा बोलते हैं। एंड फॉलो डिफरेंट कस्टम्स, और अलग-अलग रीति रिवाज वो लोग फॉलो करते हैं। यानी किसी का कुछ रिवाज है, किसी के घर में कुछ है, सबके डिफरेंट डिफरेंट है। They wear different cloth and celebrate different festival. उनके कपड़े भी अलग-अलग हैं सब जगह, सब लोगों के, और उनके जो फेस्टिवल्स हैं वो भी अलग-अलग हैं। बट वी आर वन, लेकिन इतना सब कुछ होते हुए भी हम लोग एक हैं। क्यों हैं? Because we are all Indian and this diversity make the India unique you country. और ये जितनी भी डाइवर्सिटीज़ हैं ये भारत को एक अद्भुत देश बनाती हैं, क्योंकि ऐसा किसी भी कंट्री में नहीं है। So we have to proud our country. Let start. What is heritage? तो हम लोग पढ़ेंगे कि heritage क्या होता है। बेटा बहुत ठंड लग रही है, रात के ग्यारह बज रहे हैं और आपके लिए वीडियो बनाया जा रहा है ताकि आप लोग पढ़ लें। थोड़ी सी जो हम लोगों की मेहनत है उसको ऑब्जर्व करो, ले लो। ओके, लेट स्टार्ट। देखिए heritage, heritage क्या होते हैं? विरासत, जो कि हमने बोला, आपको बताया। विरासत वो होती है जो हमें अपने एंसेस्टर से मिलती है, हमारे पूर्वजों से मिलती है, उसको हम विरासत कहते हैं। Heritage can be defined as some time that is specific and typically for a particular place, area, region और कंट्री।
India is ancient land. Heritage को हम डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है, कोई स्पेशल या टिपिकल हमारे देश का पार्ट हो, एरिया हो, रीजन हो या फिर कोई कंट्री हो। तो हमारी जो कंट्री है वो क्या है, एक प्राचीन कंट्री है। एशियंट मीन्स प्राचीन, ओके, प्राचीन भूमि है हमारी देश की। Over the country centuries people from different land came and make India their home. कह रहा है कई सेंचुरियाँ यानी कई कई सालों से, है ना, हमारे देश में लोग आ रहे हैं अलग अलग जगह से और वो हमारे इंडिया को अपना घर बना रहे हैं। इस मीन्स वो लोग आते हैं और यहीं पे रुक जाते हैं, फिर यहीं फिर वो यहीं के वो देशवासी बन जाते हैं। तो इसलिए हमारे जो देश में है आ, सब जो जैसे बौद्ध भी आए, चीनीज़ भी आए, फारसी भी आए, तो ये जितने भी हैं ये हमारे इंडिया में बाहर से आए और फिर इंडिया में आकर रहने लगे। They brought with them their custom, और वो जब आए तो अपने रीति रिवाज भी लेके आए, ट्रेडिशंस मीन्स परंपरा भी लेके आए, and mix with the local tradition of India, और फिर हमारे भारत की परंपरा में रच बस गए, मिल गए। These intermingling caused a rich and unique culture, the heritage of India. और जब ये आपस में एक दूसरे से मिल गए तो ये हमारे जो कल्चर को और heritage को कैसा बनाता है, एकदम यूनिक बनाता है, एकदम डिफरेंट बना देता है। लेट अस मोर अबाउट, अब चलिए हम लोग इसके बारे में और पढ़ते हैं। फर्स्ट है हमारा लैंग्वेज। ऑलरेडी <clears throat> आप लोग लैंग्वेज को जो हमारा प्रीवियस चैप्टर थे उसमें आप लोग पढ़ चुके हो, फिर भी और देख लेते हैं हम लोग। The constitution of India recognise twenty two language. हमारे भारत के संविधान ने ट्वेंटी टू लैंग्वेज को रिकॉग्नाइज किया है। ओके, ये तो ट्वेंटी टू लैंग्वेज इन्होंने भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में, इसके अलावा भी हमारे देश में बहुत सारी बोलियाँ बोली जाती हैं। Hindi is the official language, और जो हमारी हिंदी है वो एक हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज है, यानी कि हमारे भारत के जितने भी जो गवर्नमेंट के जो वर्क होते हैं वो हिंदी भाषा में ही होते हैं। As it understand by the majority, ठीक है, और ये माना जाता है कि मोस्टली लोग हिंदी बोलते और समझते हैं। English is the official language recognise in the court, और जो इंग्लिश लैंग्वेज है वो कोर्ट की भाषा है, यानी जो कोर्ट समझ रहे हो ना, कचहरी वगैरह, हाँ ठीक, okay. The recognise language are, जो ट्वेंटी टू लैंग्वेज है वो कौन कौन सी हैं देखिए। <clears throat> Assamese, Dogri, Kannada, Maithili, Marathi, Punjabi, Sindhi, Urdu, Bangla, Gujarati, Kashmiri, Malayalam, Nepali, Sanskrit, Tamil, Bodo, Hindi, Konkani, Manipuri, Odia, Santali and Telugu. Okay, ये ट्वेंटी टू लैंग्वेज है जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने रिकॉग्नाइज की है। <clears throat> Indian language are written in two different ways. जो इंडिया की लैंग्वेज है वो दो तरीके से लिखी जाती है, दो तरीका है लिखने का, कौन सा? Most of them are written left to right. ठीक है, जो कुछ होती है वो कैसे लिखी जाती है? लेफ्ट टू, यानी कि यहाँ से स्टार्ट होंगी ऐसे जाएंगे, है ना, सॉरी यहाँ से स्टार्ट होंगे और ये ऐसे जाएंगे। यहाँ लेफ्ट होता है ना, लेफ्ट हैंड की तरफ यहाँ से स्टार्ट, हम लोग भी ऐसे लिखते हैं ना। But Kashmiri, Sindhi and Urdu are written right to left. लेकिन ये जो आपकी लैंग्वेज है सिंधी, कश्मीरी, उर्दू, ये कैसे लिखे जाएंगे? राइट टू लेफ्ट। मतलब आप यहाँ से स्टार्ट करोगे तो अपने हाथ को ऐसे ऐसे आपको लेके जाना पड़ेगा, ऐसे लिखते हैं। Okay, one language may be spoken in different way in different part of country. और जो लैंग्वेजेस हैं, जो भाषा है, वो भी हमारे देश में अलग अलग बोली जाती हैं। Different form of same language are known as dialects. ठीक है, जो अलग अलग भाषाएं होती हैं उसको हम लोग डायलेक्ट्स बोलते हैं। Each language has its own style writing known and script. अलग अलग जो भाषा होती है उसकी अलग अलग स्टाइल होती है लिखने की, और उस स्टाइल को हम बोलते हैं स्क्रिप्ट। ओके, अब एक क्लोथ, क्लोथ के बारे में भी हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं प्रीवियस चैप्टर में। Let start again, फिर से आप लोग देखिए। People of India wear different dresses. India के लोग अलग अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। Each state and region of India has its own dress. हमारे देश के जितने भी राज्य हैं, जितने भी एरियाज हैं, वहाँ के जो ड्रेसेस हैं वो सबकी अलग अलग हैं। For women sari in the most popular. India में जो लेडीज़ हैं, जो वुमेंस हैं, वो मोस्टली क्या पहनती हैं? साड़ी पहनती हैं। However the style of trying the sari differ from state to state. लेकिन साड़ी पहनने का तरीका अलग अलग स्टेट में अलग अलग है। ओके, साड़ी तो सब लोग पहनते हैं पर डिफरेंट तरीके से पहनते हैं। Salwar kameez is another popular attire worn by women throughout the India. Sari के बाद आता है सलवार कमीज, वो भी इंडिया में पॉपुलर है, वुमेन्स पहनती हैं। The ghagra is common in Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh. जो घाघरा है वो राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश में कॉमन है।
Women of Assam wear mekhela chador. Assam की जो वुमेन है वो पहनती है मेखला चादर। मेखला चादर आपको बताई जाएगी कैसी होती है। ये टू पीसेस साड़ी, ये टू पीसेस साड़ी होती हैं। The mekhela is wrapped like the lungi and the chadar wrapped separately to cover the upper body. Okay, जो मेखला होती है यानी कि वन पार्ट जो होता है वो लुंगी के जैसे लपेट लिया जाता है और दूसरा क्या होता है वो चादर की जैसे अपने अपर पार्ट में अपनी बॉडी में ऊपर उसको पहना जाता है। ठीक है, ओके, पहनने का तरीका भी आपको बताएंगे। Among man the most common traditional clothing are dhoti kurta. और जो हमारे इंडिया में मोस्टली लोग क्या पहनते हैं, धोती कुर्ता। अब तो सब लोग पैंट पे आ गए, बट पहले क्या होता था मोस्टली धोती कुर्ता ही पहनते थे। Kurta pajama and the lungi shirt. और क्या पहनते हैं, कुर्ता पजामा और लुंगी शर्ट। अब आप उधर लुंगी शर्ट कैसे पहनेंगे, okay. In Tamil Nadu is lungi is called veshti. जो तमिलनाडु में क्या होता है, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, इस वजह से वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो मेंस हैं वो लुंगी पहनते हैं और ऊपर शर्ट अपना डालते हैं। जो लुंगी होती है उसको बोलते हैं veshti. And the Kerala is called mundu. और केरला में बोलते हैं मुंडू, क्योंकि दोनों ही जगह गर्मी बहुत ज़्यादा होती है तो वो पैंट नहीं पहन सकते हैं, तो लुंगी होती है उससे थोड़ा सा कंफर्टेबल फील करते हैं, इसलिए वो ऐसा पहनते हैं। Turban is different type of tied in their different state. Turban means पगड़ी, ओके। तो अलग-अलग जगह क्या होता है, पगड़ी भी अलग-अलग तरीके से बांधी जाती है। In Kashmir the salwar kameez and pheran are popular. Kashmir में क्या सलवार कमीज और फिरन, फिरन क्या होता है, आ, एक वुलन क्लोथ का जैसा होता है, बहुत लंबा सा चोगा होता है, उसको वहाँ पे लोग पहनते हैं, जिसकी वजह से क्योंकि वहाँ ठंड ज़्यादा होती है तो वो लूज़ होता है फिरन, जिसके अंदर यस जो आपने चैप्टर में प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था उसके अंदर वो कांगड़ी रखते हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छा याद आया आप लोगों को। Man and women living in town and cities prepare wearing modern dress. जो लोग टाउन और सिटी में से रहते हैं वो लोग मॉडर्न ड्रेस पहनना पसंद करते हैं। ओके, आजकल तो सभी मॉडर्न बन गए हैं। Dance and music, okay let start dance and music, क्योंकि इंडिया हमारा डिफरेंट है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट है, तो डिफरेंट डिफरेंट डांस भी है। India has a long traditional of dance music. India में क्या है, बहुत सारे डांस हैं, बहुत सारे म्यूज़िक हैं। There are two main type of dance and music in India. India में दो तरह के टाइप के डांस और म्यूज़िक है। फर्स्ट है फोक, सेकंड है classical. Okay, most classical dance begin a form of worship. ठीक है, बहुत सारे जो क्लासिकल डांस हैं वो वर्शिप यानी कि पूजा के रूप में उनको किया जाता है। They were performed by temple, उनको टेम्पल में किया जाता है। Some even were performed in court of king, और कुछ राजा के दरबार में पहले किया जाता था, अब तो राजा के दरबार है नहीं। The major classical form of dance are follows. कुछ हमारे जो अलग-अलग स्टेट हैं उनके क्लासिकल डांस हैं। Okay, let start.
Bharatanatyam Tamil Nadu, Kathak Uttar Pradesh, Kathakali Kerala, Kuchipudi Andhra Pradesh, Manipuri Manipur, Mohiniyattam Kerala, Odissi Odisha and Sattriya Assam. Indian folk dance are simple group dance. Indian folk dance क्या होते हैं? ग्रुप डांस होते हैं, जस्ट लाइक ये देखें ना ग्रुप में, ठीक है, इसको फोक डांस कहते हैं। ये भी हमारी एक कल्चर है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चली आती है। <clears throat> These dance are perform to express joy, और ये कब किया जाता है? जब हम लोग खुश होते हैं। They are performed an occasion like marriage, जैसे कि मैरिज हो गया, बर्थडे ऑफ चाइल्ड हो गया, फेस्टिवल हो गया, हार्वेस्टिंग क्रॉप हो गया, तब ये मनाए जाते हैं। ये इस तरह से हम लोग ग्रुप डांस वहाँ पे लोग करते हैं। Following the some popular folk dance in India. India के कुछ फोक डांस हैं पॉपुलर हैं अलग अलग स्टेट के। Let's see. Bhangra Punjab, Bihu Assam, Ghoomar Rajasthan, Garba Gujarat, tribal dance Nagaland and Mizoram जो आप लोग देख रहे हैं। यस, इस बार आप लोग को भी इसी तरह से डांस करना है, इसी तरह से क्लोथ पहनना है। Okay, are you ready? Very good, तैयार कर लीजिएगा अपनी। <clears throat> There are two major style of classical music in our country. They are Hindustani music and Carnatic music. जिस तरह से हमारे डांस के टू टाइप हैं, उसी तरह से हमारे म्यूजिक के भी टू टाइप हैं। Hindustani music develop in North India. Hindustani music कहाँ डेवलप हुआ था? नॉर्थ इंडिया में। यस, जहाँ पे हम लोग रहते हैं, हमारा जो एरिया है वो नॉर्थ इंडिया है। And Carnatic music develop in South India, और जो कार्नेटिक म्यूजिक है वो साउथ इंडिया में डेवलप हुआ था। <clears throat> Many instrument are use classical music. Classical music में बहुत सारे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए जाते हैं। Some are sitar, sarod, harmonium, shehnai, veena, flute and mridanga and tabla. ये सारे इंस्ट्रूमेंट क्लासिकल डांस में, क्लासिकल म्यूजिक में यूज़ किए जाते हैं। अब है पेंटिंग, या पेंटिंग आप देख रहे हो, <clears throat> लॉर्ड बुद्धा की है, पद्ममणि अजंता केव्स की है, ये मिनीचर पेंटिंग है जिसमें राधा कृष्ण बने हैं, ये भगवान बुद्धा हैं। Okay, painting. Human being have always been in the habit of drawing picture. Human being की हमेशा से हैबिट रही है कि वो कोई भी पिक्चर ड्राइंग करे, जस्ट लाइक आपकी रहती है। <clears throat> Early humans paints painted on the wall of cave they lived in. <clears throat> जो अर्ली मैन थे, जो आदि मानव थे, वो भी पेंटिंग करते थे, बट वो कहाँ करते थे? उन गुफाओं की दीवारों पे जहाँ पे वो लोग रहते थे। Traditional painting in India has also been inspired by either religion और बाय रूलर्स। हमारी जो ट्रेडिशनल जो पेंटिंग थी वो हमेशा इंस्पायर रही जो हमारे जो शासक थे, जो हमारे जो राजा लोग थे <clears throat> उनके। The famous wall painting in Ajanta cave in Maharashtra show the life of Buddha.
महाराष्ट्र में एक केव है, अजंता केव केव है, वहाँ पे <clears throat> जो लॉर्ड बुद्धा है उनकी लाइफ के बारे में सारी चीज़ें लाइट पिक्चर के रूप में बताई गई है। The art of miniature painting was made popular India by the Mughal king. और जो मिनिएचर पेंटिंग है ये कब आई हमारे देश में? जब हमारे देश में मुग़ल आए, ठीक है, तब ये पॉपुलर बनी। They invited painter from the other country to their court. वो क्या करते थे, अपने दरबार में जो बाहर से पेंटर होते थे उनको बुलाते थे। These artist made in art of miniature painting popular in India. और इस तरह से वो जो पेंटिंग बनाते थे उसको मिनिएचर पेंटिंग कहते थे और वो इंडिया में बहुत ही पॉपुलर हुई। Miniature painting are the small in size, ये साइज़ में बहुत छोटी होती है, but show things a great detail. लेकिन उनके पेंटिंग में इतनी खासियत बात होती है कि वो चीज़ों को बड़ी करके दिखती है। साइज़ में छोटा है बट उसमें डिटेलिंग बहुत ज़्यादा है। They they depict landscape, hunting, battle scenes and story from the life of Lord Krishna. ये ज़्यादातर क्या करते हैं, लॉर्ड कृष्णा के बारे में बनाते हैं फोटोज़, पिक्चर्स, जिसमें लैंडस्केप भी बनाते हैं हंटिंग करते हुए या फिर कोई बैटल सीन बना देते हैं। हम्म। अब है आर्किटेक्चर, ठीक है, ये देखिए ये सांची स्तूप जो सांची में है, एमपी में है। Architecture, India is also known is the world famous monument. हमारे देश में बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं। मॉन्यूमेंट्स मतलब इस तरह की heritage, विरासत building. Okay, stupas built by emperor Ashoka of Sanchi और Sarnath, many magnificent temple are example of our architecture tradition. जैसे कि कह रहे हैं सांची का ये स्तूप जो एम्पायर अशोका के काल में बनाया गया था, जब राजा अशोका थे, सम्राट अशोक थे, उनके समय बनाया गया। Several Hindu temple with beautiful carving were built later. और बहुत सारे हिंदू मंदिर बनाए गए, है ना, कर्विंग करके, कैसे चट्टानों को कर्व कर करके तोड़ तोड़ के उसमें। The Kailash temple at Ellora has been curved from a single stone. Kailash temple जो आपने वो एलोरा में है, ठीक है, वो कैसे बना है, सिर्फ एक सिंगल चट्टान से वो बना है, उसी को कर्व्ड करके उसको तोड़ के सिर्फ वो एक ही चट्टान पे टिका हुआ है, उसमें कोई भी जॉइंट नहीं है। The sun temple of Konark, जैसे कोणार्क का sun temple, Meenakshi temple in Madurai, Khajuraho temple in Madhya Pradesh and the Jain temple of Mount Abu are the famous for their architecture. The Turk and the Mughal introduce their own style architecture of India. जब हमारे देश में तुर्क भी आए और मुग़ल भी आए, उन्होंने भी अपना आर्किटेक्चर इंडिया में जो भी चीज़ें उन्होंने बनाई। The Taj Mahal is the best best among the Mughal architecture. जो ताजमहल है जो दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है, वो किसने बनवाया? वो मुग़ल एम्पायर ने बनवाया। यानी कि वो जहाँ से वो आए थे तो वहाँ से वो अपनी कला लेकर आए और किस तरह से उसको बनाना है तो उन्होंने अपना ताजमहल अपने बेस पे बनवाया। The Qutub Minar, the Red Fort, Jama Masjid and the Humayun Tomb is Delhi is the few example of good architect. ये जितनी भी चीज़ें ये मुग़ल एम्पायर जो हमारे इंडिया में आए थे उन्होंने यहाँ पे बनवाया। जैसा कि बोला गया है कि हमारे यहाँ जो भी आया वो यहीं पे रह गया, यहीं पे बस गया, इंडिया कोई अपना घर बनाया और इंडिया ने भी सबको एक्सेप्ट किया। The British also introduce new style architect of India. जब ब्रिटिश आए तो फिर उन्होंने भी अपना आर्किटेक्चर स्टार्ट किया, उन्होंने उन्होंने भी अपने तरीके से चीज़ें बनवाई, जैसे कि द विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता और Rashtrapati Bhavan and Parliament House in Delhi are the some beautiful example of British architecture. ये सब अंग्रेजों ने बनवाए। अब है हमारा festival. India is the land of festival. जैसे कहा है भारत जो है फेस्टिवल की लैंड है और बहुत सारे फेस्टिवल्स यहाँ पे मनाए जाते हैं। People of different religion live in India, क्योंकि भारत में डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन के लोग रहते हैं। So there is a variety of festival in India, इसलिए हमारे भारत में बहुत तरह के त्यौहार मनाए जाते हैं। We celebrate three type of festival. Three type of festival है। फर्स्ट है हमारा इंडियन फेस्टिवल, फिर रिलीजियस फेस्टिवल, फिर है हार्वेस्ट फेस्टिवल। नेशनल फेस्टिवल्स क्या होते हैं? जिसको पूरा कंट्री मनाता है। Okay, yes, Independence Day, Republic Day and the Gandhi Jayanti. Religions क्या होते हैं? Just like Diwali, Eid, Christmas, Guru Parv, Ganesh Chaturthi, Dussehra, Durga Puja, Buddha Jayanti and Mahavir Jayanti. Harvest festival क्या होता है? जब फसल कट जाती है तब लोग इसको सेलिब्रेट करते हैं। The celebrate when the crop is harvest, Onam in Coral Kerala, <laughs> Pongal in Tamil Nadu, Bihu in Assam, Holi in Uttar Pradesh and the other state North India Baisakhi Punjab are harvesting festival. तो ये जितने भी फेस्टिवल हैं ये जब नई फसल हो जाती है, जब उसकी हार्वेस्टिंग हो जाती है, कटाई हो जाती है, उसी खुशी में सारे लोग इसको मनाते हैं। ओके, ये चैप्टर हमारा हो गया कंप्लीट। इसको टू टाइम आप रीड कर लीजिएगा बच्चा लोग, बड़ी मेहनत से बन रहा है, सारी चीज़ें हैं। आपको वर्कशीट भी मिल जाएगी, इसके क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे। तो जैसा कि आप लोग कॉपी में करते हैं तो हमको इसको कॉपी में सारी चीज़ें करनी है। वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, देख लीजिएगा।
यस, एक्सप्लेन आप लोग अपने से करिए क्योंकि आपको सब आता है। अच्छा, क्वेश्चन आंसर तो हम आपको करवा देंगे बाद में, डोंट वरी। बाकी चीज़ें देख लीजिए। Very good, good bye. Copy complete करके रखिएगा, जैसे स्कूल ओपन होगा कॉपी आपकी चेक की जाएगी। Bye bye.